हेलो फ्रेंड्स, तो आज के इस वीडियो में जानेंगे क्वेश्चन नंबर चार का सॉल्यूशन। कह रहा है कि दो पात्रों में 250 और 425 लीटर दूध है, यानी दो अलग अलग पात्र हैं जिसमें एक में 250 लीटर और दूसरे में 425 लीटर दूध है। और कह रहा है कि पात्र की महत्तम धारिता क्या होगी कि जब दोनों पात्रों का दूध किसी दूसरे रूप में रखा जाए तो उसमें वो अट जाए, यानी हमें किसी तीसरे का क्या निकालना है, धारिता निकालना है। तो आइए देखते हैं इसका सॉल्यूशन कैसे होगा। तो चलिए देखिएगा कि दो पात्रों में 250 और 425 लीटर दूध हैं, ठीक है, दो अलग-अलग पात्र हैं और उनकी महत्तम धारिता ज्ञात करनी है। तो जब महत्तम धारिता ज्ञात करनी है, इसका मतलब कि हमें यहाँ पे निकालना होगा एच सी एफ, ठीक है ना। तो देखिए क्या करेंगे, सॉल्यूशन ध्यान से आप लोग देखिएगा और लास्ट तक बने रहिएगा। देखो तो दो पात्र हैं, एक ये और एक ये, बस सिंपल दोनों को हम भाग एच सी एफ निकाल देंगे। 250 से एच सी एफ लगा देंगे 400 कितना में, 25 में। तो कितने बार में लगाएंगे, एक बार में, क्योंकि दो बार में 500 हो जाएगा, तो एक बार में 250 लगाएंगे, आप भागा देंगे। इसके बाद 5 में से 0 गया 5, 12 में से 5 गया 7 और यहाँ बचा 3, 3 में से 2 आया 1। और एच सी एफ में आप जानते होंगे फिर इसको इधर करके ये इधर ले आना है, ठीक है। तो यहाँ हो जाएगा 250, एक बार में लगाएंगे तो 175। अब घटाओगे 10 में से 5 गया 5, यहाँ बच गया आपका कितना 4, 14 में से 7 गया तो क्या हो जाएगा, 7 हो जाएगा, है कि नहीं। 10 में से 5 गया 5, यहाँ बचा 4, 14 में से 7 गया 7। अब फिर ये क्रॉस, इसके बाद इसको इधर लाएंगे 175 को, तो इसके बाद तो यहाँ पर इससे भाग लगाएंगे इसको कितने बार में, 75 को। तो देखिए 75 से हम गुना करके देखते हैं, 75 को 3 बार में गुना करके देखते हैं, तो 5 तिया 15 का 5 बाकियात का 1 और 7 तिया 21 और 1 क्या हो जाएगा 22। 225 है और यहाँ 175 है, तीन बार में ज़्यादा आ रहा है तो दो बार में लगा देंगे कितना, दो बार में लगा देंगे 150। कितना लगा देंगे 150। जब घटाओगे तो 5 में से 0 गया 5 और यहाँ आएगा 7 में से 5 गया 2, ठीक है ना। और फिर इसको ऐसे करेंगे और ये 75 यहाँ पे आ जाएगा। तो तीन बार में 25 तिया क्या आ जाएगा, 75 आ जाएगा। कितना आ जाएगा बाबू, 75 आ जाएगा। तो इस प्रकार से आप यहाँ देख पा रहे होंगे कि जो इसका जो महत्तम धारिता है ना, यानी एच सी एफ जो आ गया वो कितना आ गया 25, यानी कि जो अगला जो होगा क्या कंटेनर या जो भी, वो कितने लीटर का होगा, 25 लीटर का। तो आज के इस वीडियो में इतना ही, फिर से आपके साथ मिलते हैं एक नेक्स्ट सॉल्यूशन के साथ। धन्यवाद। लेकिन उससे पहले एक बात और, आप लोग सब्सक्राइब जरूर करेंगे, ठीक है ना, आप लोग सब्सक्राइब करना नहीं भूलेंगे।